नमस्कार, बायजूस एग्जाम प्रेप IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। सभी को मेरी तरफ से गुड आफ्टरनून। और आज हम 24 जुलाई के The Hindu समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज के सत्र को और देख लेते हैं कि आज के न्यूज़पेपर में कौन सी ऐसी खबरें हैं जिसको हम लोग यहाँ पर टेक, अ, कवर करेंगे और जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो डिटेल एनालिसिस में हम लोग देखेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन, क्या भारत को जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं उसमें उनको सुलझाने में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, या फिर जो हमारे घरेलू मुद्दे हैं पहले उनको सॉल्व करने के ऊपर हमें ध्यान देना चाहिए। इसको लेकर के काफी सारी बहसें हैं, दोनों तरफ से जो है कुछ बातें हैं। तो इसके पक्ष और विपक्ष में जो भी बातें हैं उसको हम लोग क्या करेंगे आज समझने का प्रयास करेंगे। काफी इंपॉर्टेंट ये डिस्कशन होने वाला है, पहला टॉपिक। दूसरा जो है ईडी के पावर को लेकर के है। यहां पर ईडी के पावर को लेकर के जो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अलग-अलग निर्णय दिए गए हैं अलग-अलग मामलों में, उसके बारे में चर्चा है। तो थोड़ा सा हम लोग ये समझेंगे, उसको जो सारे निर्णय हैं उसको एक बार हम लोग रिवाइज करेंगे कि आखिर ईडी को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने कब कब क्या कहा है। इसके अलावा क्लाइमेट टारगेट जो है उसके बारे में ये कहा गया कि वो आउटडेटेड हो गए हैं और हमें एक नए सिरे से जो है क्लाइमेट टारगेट सेट करना चाहिए। तो इसको लेकर के भी कुछ बातें हैं, वो भी हम लोग समझने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा जो हमारे पृथ्वी है वो कितनी पुरानी है, कौन-कौन से युग उसमें आए हैं, उसको लेकर के भी एक जगह चर्चा की गई है आज के पेपर में, उसे भी हम यहाँ पर समझेंगे। तो ये सारी चीजें समझने के बाद हम लोग देखेंगे प्रीलिम्स में। प्रीलिम्स के लिए जो कुछ टॉपिक जो कि इंपॉर्टेंट हैं, जैसे यहाँ पर बब्बर खालसा इंटरनेशनल और खालिस्तान टाइगर फोर्स, इसे जो है इनके कुछ लोगों को जो है एनआईए के द्वारा, अ, उनका नाम लिया गया है, अ, कुछ टेरर एक्ट में। इसके अलावा जो चंबल कैनल इरिगेशन प्रोजेक्ट है उससे जुड़ा जो न्यूज है उसको देखेंगे। टीबी के उपचार से जुड़ा हुआ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है उसके ड्रग्स को लेकर के, उसको भी हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। और एक और वायरस जिसका नाम है अकीता, तो इस रैंसमवेयर के बारे में भी थोड़ा सा जानने का प्रयास करेंगे ये कैसे आपके डेटा को चोरी कर रहा है। तो कुल 8 न्यूज हम लोग यहाँ पर आज कवर करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं सबसे पहले न्यूज से। और जो हमारा पहला लेख है जिस पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं वो है dilemmas of India's great power ambitions. काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे मैंने कहा कि दो तरह की विचारधारा अभी है इसको लेकर के। पहली विचारधारा ये कहती है कि भारत को अब ये समय आ गया है भारत के लिए कि वह दुनिया के जो मुद्दे हैं या फिर जहां पर भी प्रॉब्लम है या फिर जो भी इंटरनेशनल मुद्दे हैं उस पर भारत क्या करे, स्ट्रांगली अपना पक्ष रखे, उन मुद्दों को हल करने में उसकी एक भूमिका होनी चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों को हल करने में भारत को बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए। दूसरा पक्ष ये कहता है कि अभी हमारे देश में ही इतने सारे प्रॉब्लम्स हैं, पहले तो हमें क्या करना है, अपने देश में जो गरीबी की समस्या है उसको दूर करना है, जो प्रशासन में, गवर्नेंस में जो कमियां हैं उसको दूर करना है, और जब हम अपने घर को ठीक कर लें तब जाकर के भारत को क्या करना चाहिए, अपना जो अंतर्राष्ट्रीय दायित्व है या फिर कह सकते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय मामले हैं उनमें जो है बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए। तो एज ए स्टूडेंट हमें उन दोनों पक्षों को समझना है कि आखिर जब हम बात करते हैं कि भारत को क्या अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए, मान लीजिए यूक्रेन और रूस का युद्ध चल रहा है, तो क्या भारत को इस तरह के प्रयास करने चाहिए कि दोनों देशों के बीच में शांति स्थापित हो जाए? भारत प्रयास कर रहा है, लेकिन क्या एक्टिवली इसमें इन्वॉल्व होना जरूरी है? और भी बहुत सारे दुनिया में ऐसे ऐसे प्रॉब्लम है जहां पर आप देखोगे कि भारत जो है डायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व नहीं होता। तो क्या अब समय आ गया है कि भारत को इन मुद्दों में अपना एक स्थान ढूंढना चाहिए, बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेना चाहिए? उसी को यहां पर समझाने का प्रयास किया गया है। और लेखक ने काफी बैलेंस प्रयास किया है, मतलब कि दोनों पक्षों की जो इंपॉर्टेंट बातें हैं, मतलब भारत को प्रयास करना चाहिए या फिर पहले अपने घर को संभालना चाहिए भारत को, इसको लेकर के दोनों पक्ष इन्होंने, लेखक ने जो है यहाँ पर विस्तार से बताने का काम किया है। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसे यहाँ पर मैंने कहा कि कुछ लोग ऐसे तर्क देते हैं कि भारत को जो है एक अंतर्राष्ट्रीय शक्ति बनने को लेकर के जो उसकी आकांक्षा है उसको पूरा करने का समय आ गया है और बढ़ चढ़ करके अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर उसे बोलना चाहिए और उसे भाग लेना चाहिए। जबकि मैंने क्या कहा कि जो दूसरा पक्ष है वो क्या तर्क देता है कि मान लीजिए आप बेहतर दुनिया बनाना चाहते हैं, लेकिन सबसे पहले तो आपको अपने घर को क्या करना होगा, ठीक करना होगा। जैसे यहां पर यह कहा गया कि हमारे देश में करोड़ों लोग जो हैं क्या हैं, अभी भी गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं। तो सबसे पहले सरकार को तो ये करना चाहिए कि उन गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को गरीबी रेखा से वो ऊपर लेकर के आए। हमारे देश में जो आर्थिक प्रगति है उस पर उसको ध्यान देना चाहिए, सामाजिक प्रगति है लोगों की उस पर ध्यान देना चाहिए। हमारे देश में शिक्षा, हेल्थ, इंफ्रास्ट्रक्चर, इनमें जो कमियां हैं पहले हम उसके पूरा कर लें और फिर जाकर के फिर हम अंतर्राष्ट्रीय जो महाशक्ति बनने की हम, हमारी आकांक्षा है हम उसको फिर डील करने का प्रयास कर सकते हैं। तो दोनों पक्ष हैं और दोनों को यहां पर समझाने के लिए लगभग पिछले तीन दशक यानी कि 1990 के बाद से जो भारत ने प्रगति की है और जो भारत ने कमियां देखी हैं उनका यहां पर जिक्र किया गया है। इसको समझना बहुत ही जरूरी है। तो पिछले तीन दशक में भारत ने क्या अचीव किया और क्या हम अचीव करने से चूक गए, यहां से जो है आपको समझ में आएगा कि भारत को क्या और किस तरीके से अपने अंतर्राष्ट्रीय दायित्व का पालन करना, दायित्व जो है उसके उसे उसमें बढ़ चढ़ करके भाग लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। आप सभी जानते हैं कि 1990 का दशक जिसमें रिफॉर्म्स किया गया हमारे देश में, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, एलपीजी रिफॉर्म्स, आपने पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। और उसके बाद से आप देखोगे कि इस एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद मनमोहन सिंह को इसीलिए जाना जाता है एलपीजी रिफॉर्म्स के लिए। और इसके बाद से आप देखोगे कि इन पिछले तीन दशक में भारत ने काफी कुछ अचीव किया है। तो सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि आखिर ये जो पिछले तीन दशक गुजरे हैं उसमें भारत कहां से उसने शुरुआत की और वो अभी तक कहां पहुंचा है। जैसे यहां पर यह कह रहा है, कहा जा रहा है लेखक के द्वारा कि जब हम 1991 की बात करते हैं तो उस समय हमारे देश की छवि क्या थी। उस समय भारत को एक कमजोर देश समझा जाता था, एक गरीब देश के रूप में उसकी पहचान थी, क्योंकि हमारे देश में आधे से ज्यादा आबादी क्या थी, गरीबी रेखा के नीचे रहती थी। यहां पर यह कहा गया कि हमारा जो विदेशी मुद्रा भंडार है उस समय, मैं 1991 की बात कर रहा हूं, वो महज कितना था, 5.8 अरब डॉलर। हमारी जो कुल जीडीपी थी वो कितनी थी, लगभग 270.11 अरब डॉलर। तो आप देख सकते हैं कि काफी पीछे हमारा देश था। यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो उस समय आबादी थी हमारे देश की, उसमें से 50% लोग क्या थे, गरीबी रेखा के नीचे रहते थे। और ये सारी बातें ये बता रहे हैं कि भारत 90 के दशक में, उन्नीस सौ इक्यानवे का अगर हम डेटा देखें तो काफी दयनीय स्थिति भारत की। इसके अलावा अगर देखा जाए, अगर हम अपने पड़ोसियों की बात करें, सुरक्षा की बात करें, तो हमेशा इस बात का खतरा रहता था कि भारत और पाकिस्तान कब जो है युद्ध लड़ लें। तो एक तरफ पाकिस्तान था, एक तरफ चीन। आजकल चीन ज्यादा एक्टिव है, लेकिन उस समय एक्टिव नहीं था। उस समय ज्यादा खतरा हमें किससे था, पाकिस्तान से। तो युद्ध का भी खतरा जो है भारत पर मंडराता रहता था। अगर कश्मीर की बात करें तो कश्मीर में जो हिंसा थी वो अपने चरम पर थी। तो अगर हम 90 के दशक को देखें, 1991 की बात हो रही है, उसके बाद की बात, तो आप देखोगे कि भारत में बहुत सारे प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेंगे जो यहां पर जिक्र किया गया है। यहां पर यह कहा गया है कि जो हमारा एक सबसे भरोसेमंद साथी, यानी कि यहां पर बात हो रही है सोवियत रूस की, उसका विघटन हो चुका था। अमेरिका के साथ हमारे रिश्ते उस समय अच्छे नहीं थे। अमेरिका लगातार जो है भारत पर दबाव बनाता था, टेक्नोलॉजी देने से मना किया जाता भारत को। तो देखा जाए तो यहां पर क्या था कि जो स्थिति थी उस समय उतनी अच्छी नहीं थी। लेकिन जब एलपीजी रिफॉर्म्स हुए उसके बाद से आप देखोगे कि जो तीन दशक बीते हैं, 90 के बाद से रिफॉर्म्स के बाद के जो तीन दशक हैं, उसमें भारत की जो स्थिति है वो काफी बदली है। जैसे यहां पर यह कहा जा रहा है कि तीन दशकों के बाद जहां से हमने शुरुआत की, आज हमारे देश में जो विदेशी मुद्रा भंडार है वो लगभग कितना है, 600 अरब डॉलर तक बढ़ गया है। तो कहां हमारे पास उन्नीस सौ इक्यानवे में 5.8 अरब डॉलर विदेशी मुद्रा भंडार था और आज तीन दशक के बाद हमारा कितना है, लगभग 600, 600 अरब डॉलर के आसपास हमारा क्या है, विदेशी मुद्रा भंडार है। अगर हम पाकिस्तान के साथ युद्ध की बात करें तो पाकिस्तान के साथ युद्ध का खतरा भी क्या हुआ है, कम हुआ है। लेकिन पाकिस्तान की जगह अब किसने ले ली है, चीन ने ले ली है, क्योंकि चीन के द्वारा लगातार हम पर दबाव बनाया जा रहा है जो लाइन ऑफ जो एलएसी है उसके ऊपर। तो आप समझ सकते हैं यहां पर कुछ बातों में चेंजेस भी हुई, हमने कुछ काफी सारी जो है प्रगति भी की है। यहां पर यह भी कहा गया है कि 1991 के बाद जो सुधार किए गए, एलपीजी रिफॉर्म्स किए गए, उसके बाद से आप देखोगे कि जो गरीबी की जो रेखा से नीचे वाले रह, नीचे रहने वाले लोगों की संख्या है उसमें भी काफी कमी आई है। अगर हम सकल घरेलू उत्पाद की बात करें तो आज भारत जो है क्या है, दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था माना जाता है। और हमारा जो जीडीपी है, जो नॉमिनल जीडीपी है, वो कितना है, लगभग फोर ट्रिलियन डॉलर के पास पहुंच चुका है। हम कभी भी इसको पार कर सकते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि 1991 में अभी देखा जाए 2023 चल रहा है, तीन दशक बीत गए, तो जो सिचुएशन में हम थे वहां से अगर हम तीन दशक आगे आते हैं तो देखेंगे कि उसमें हमने काफी सारा परिवर्तन किया है, काफी सारी हमने क्या की है, अपनी समस्याओं को दूर किया है। यहां पर क्या कहा जा रहा है कि अगर हम सैनिक दृष्टिकोण से भी देखें तो भारत जो है दुनिया के सबसे बड़ी सेनाओं में क्या है, स्थान रखता है। हमारे पास परमाणु हथियार हैं सैकड़ों की संख्या में। तो आप देख सकते हैं कि अच्छा, अमेरिका की बात कर लें तो 90 की बात हम लोग कर रहे हैं तो अमेरिका का संबंध जो है भारत से उतना अच्छा नहीं था। सोवियत रूस का विघटन हो चुका था, वो हमारा दोस्त तो जरूर था लेकिन बहुत ज्यादा हमारी सहायता नहीं कर सकता था। लेकिन आज का टाइम देखिए, आज वही देखा जा रहा है कि वही अमेरिका जो हमें टेक्नोलॉजी देने से इनकार करता था, आज वो हमारे साथ क्या कर रहा है, साझेदारी कर रहा है, ज्वाइंट साझेदारी कर रहा है ताकि हम कुछ नई टेक्नोलॉजी बना सकें। तो अमेरिका के साथ हमारे संबंध क्या हुए हैं, ठीक हुए हैं। पूरी दुनिया में जो चाहे पश्चिमी देश हो चाहे अन्य देश हो, सभी चाहते हैं कि भारत के साथ उसका रिलेशन अच्छा हो, एक अच्छा खासा मार्केट जो है हमारा बनकर के तैयार है। तो यहां पर लेखक का यह कहना है कि जो स्थिति थी पिछले तीन दशकों में, 90 से जो रिफॉर्म्स हुए उसके बाद से जो तीन दशक बीते हैं उसमें जो कलेक्टिव सरकारों ने क्या किया, काम किया, उसका नतीजा अब हमें दिख रहा है कि हम बहुत सारी चीजों को हमने क्या किया है, सुधारा है, उसमें उसको हमने ठीक किया है और काफी प्रगति की है। तो यहां पर जो है, यहां पर क्या कहा जा रहा है कि कुछ कमियां भी हैं, हमने बहुत सारे मामलों में प्रगति तो की है, लेकिन अभी भी अगर हम भारत की बात करें तो भारत में अभी भी बहुत सारी कमियां हैं जिसको कि हमें क्या करना है, दूर करना है। जैसे यहां पर यह कहा गया है कि हम भले ही दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हों, लेकिन अगर आप देखोगे तो 2021 में जो हमारे देश के लोगों की प्रति व्यक्ति जीडीपी थी वो मात्र कितनी थी, 1947 डॉलर, उन्नीस डॉलर। जबकि अगर हम बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश इस मामले में हमसे क्या था, आगे था, उसका वहां पर क्या था 2227। मतलब यह है कि भले ही हम दुनिया की सबसे बड़ी सेना रखते हों, भले ही हमारी अर्थव्यवस्था दुनिया में पांचवी नंबर पर हो, हमारा विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ चुका हो, हमारे रिलेशंस जो हैं काफी सारे देशों से काफी अच्छे हों, लेकिन अभी भी अगर देखा जाए तो हमारे देश में घरेलू प्रॉब्लम्स जो हैं वो काफी हैं, जिसमें हमारी सरकारें क्या होती हैं, उलझी रहती हैं। आप पड़ोसी पर तभी ध्यान दोगे जब आपका घर क्या होगा, शांत होगा। लेकिन भारत के बारे में ऐसा कहा जाता है कि अभी भी भारत में बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं जिसमें जिसको सुलझाना जो है अभी बाकी है और उसको सुलझाने में हमारी सरकार जो है उलझी रहती है। एक तो गरीबी, तो अभी भी गरीबी जरूर कम हुई है, लेकिन अभी भी करोड़ों की संख्या में लोग जो हैं क्या हैं, गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं और उनको किस तरीके से गरीबी रेखा से ऊपर लाया जाए, ये एक बहुत बड़ी समस्या भारत के सामने है। इसके अलावा आप देख सकते हैं कि भारत में जो क्षेत्रीय, जातीय और धार्मिक विभाजन है वो भी धीरे-धीरे क्या हुआ है, गहरा हुआ है। आप मणिपुर का उदाहरण ले सकते हैं। तो धर्म के नाम पर, स्थान के नाम पर, जाति के नाम पर जो डिवाइड है लोगों के बीच में, वो भी कहीं ना कहीं देखने को मिलता है हमारे देश में, और कहीं-कहीं काफी वो विकराल रूप से आपको देखने को मिलता है। तो यहां पर यह कहना है लेखक का कि भले ही हमने काफी सारी प्रगति दी, इसमें कोई शक नहीं है कि नब्बे के दशक में हम जहां पे खड़े थे, आज तीन दशकों के बाद हम क्या हैं, उसमें काफी आगे निकल चुके हैं। लेकिन कुछ घरेलू समस्याएं ऐसी हैं जो अभी भी हमारे सामने मुंह बाए खड़ी हैं, जिसका समाधान करना अभी भी बाकी है। और जब आपके सामने बहुत बड़ी-बड़ी समस्याएं होती हैं तो फिर उस देश की सरकार के लिए मुश्किल हो जाता है कि वो अपने देश की समस्याओं को छोड़ करके किसी इंटरनेशनल मामले में क्या करे, एक्टिव भूमिका निभाए। अभी आप देख सकते हैं हमारे देश में मणिपुर का इतना बड़ा जो है इशू चल रहा है। इस बीच अगर प्रधानमंत्री जाकर के विदेश की यात्रा करते हैं या फिर किसी और ऐसे इशू पर बोलते हैं, इंटरनेशनल इशू पर, तो फिर उन पर सवाल उठेंगे ही कि आपके घर, जब आपका घर जल रहा है तो आप इंटरनेशनल इशू पर किस तरीके से ध्यान दिए हुए हैं। तो ये लाजमी है, जनता उनसे सवाल जरूर पूछेगी, पॉलिटिकल पार्टीज भी उनसे सवाल जरूर पूछेंगे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप देखोगे तो जो हमारा डोमेस्टिक इकोनॉमी है या फिर अन्य समस्याएं हैं वो इतनी बड़ी हैं कि हमारी जो केंद्र सरकार है या फिर राज्य सरकारें हैं वो उनको सुलझाने में ही लगी रहती हैं। आप किसी भी मामले में देख लो, स्वच्छता का मामला हो, पानी का मामला हो, बिजली का मामला हो, शिक्षा का मामला हो, स्वास्थ्य का मामला हो, इसमें अभी भारत को काफी कुछ करने की आवश्यकता है। यहां पर यह भी कहा गया है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही गई है कि जो पार्लियामेंट्री कमेटी है ऑन एक्सटर्नल अफेयर्स, उसने क्या कहा कि भले ही हमारा जो बजट है वो बढ़ रहा है, वो बड़ा हो रहा है उसका आकार, लेकिन अगर आप देखोगे कि जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, यानी कि जो विदेश मंत्रालय है, उसको जो बजट दिया जाता है उसमें क्या हुआ है, उस तरीके से बढ़ोतरी नहीं हुई है। यहां पर यह कहा गया है कि अगर हम देखें तो जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स यानी कि विदेश मंत्रालय को जो हम फंड एलोकेट करते हैं वो हमारी जीडीपी का मात्र 0.44% है। तो आप समझ सकते हैं कि ज्यादातर पैसा कहां जा रहा है हमारा, हमारे देश की समस्याओं को दूर करने में। हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर में कमी है तो हम पहले उसको ठीक करेंगे कि जाकर के यूक्रेन और रूस का युद्ध रुकवाएंगे। तो ये सोचने वाली बात है एक। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि दोनों तरह के आपको बातें दिखाई देंगी कि एक तो हम आगे बढ़े हैं जरूर, हमारी ऐसी मंशा है, भारत की आकांक्षा है कि हम क्या करें, विश्व गुरु बने। विश्व गुरु का मतलब क्या है कि कोई भी समस्या जो दुनिया में हो उसे सॉल्व करने में हम क्या करें, एक्टिवली उसमें पार्टिसिपेट करें, हमारी बातों को सुना जाए, हम भी उसमें नेगोशिएशन में क्या हो, शामिल हो। लेकिन कहीं ना कहीं जो अभी भी हमारे देश में प्रॉब्लम्स है उसके कारण हमारे देश की सरकारें अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाती हैं, बल्कि जो हमारे घरेलू विकराल मुद्दे हैं उसी को सॉल्व करने में वो लगे रहते हैं। ये बात जो यहां पर उठाया गया किसके द्वारा, लेखक के द्वारा। फिर भी यहां पर लेखक ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही है सबसे अंतिम में। ठीक है, हमारे देश में प्रॉब्लम्स हैं, हमने काफी प्रगति की है पिछले तीन दशकों में, कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं, हम उनको सोल्यूशन भी क्या कर रहे हैं, निकालने का प्रयास कर रहे हैं और निकलेंगे, जरूर निकलेंगे, कुछ टाइम लग सकता है। लेकिन इस वजह से कि हमारे देश में बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, इसीलिए आज के टाइम में भारत जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर अगर ना ही बोले, उसमें पार्टिसिपेट एक्टिवली ना करे, तो ये भारत के लिए जो है सही नहीं है। एक यहां पर लाइन था जो मुझे काफी अच्छा लगा, जिस पर चर्चा करना बहुत ही जरूरी है। क्या कहा गया? If you are not a rule shaper you are the rule taker, है ना। अगर आप रूल बनाने में, नियमों को बनाने में एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो फिर कुछ और देश मिलकर के क्या करेंगे महत्वपूर्ण मुद्दों पर, जैसे मान लीजिए जलवायु परिवर्तन है, या फिर अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मामला है, या फिर सी बेड से मिनरल्स को निकालने का मामला है, स्पेस टेक्नोलॉजी के उपयोग का मामला है, स्पेस के उपयोग का मामला है, अगर इन गंभीर मुद्दों पर अगर भारत नेगोशिएशन में शामिल नहीं होगा, एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करेगा, जो रूल्स बनाए जा रहे हैं उसमें अगर वो पार्टिसिपेट नहीं करेगा, अपनी भूमिका नहीं निभाएगा, तो फिर क्या है, जो वो नियम बना देंगे फिर आपको क्या करना होगा, मानना होगा।
और कहीं ना कहीं यहां पर क्या है, हो सकता है कि जो हमारे देश का हित है उस पर वो भी क्या हो, इससे प्रभावित हो। तो when you are not rule shaper you are the rule taker. तो जब हम जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं उसमें अगर हम एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, अपना योगदान नहीं देंगे, अपनी बातों को सामने नहीं रखेंगे, तो फिर कोई और देश, कोई और देशों का समूह इन मुद्दों पर क्या करेगा, कानून बनाएगा, नियम बनाएगा और फिर हमें क्या करना होगा, उसे मानना होगा। और इसीलिए यहां पर लेखक का यह साफ-साफ कहना है कि भले ही हमारे देश में कुछ प्रॉब्लम्स हैं जिसको कि हमें दूर करना चाहिए, करने का प्रयास करना चाहिए, सरकारों का ज्यादातर ध्यान अपने घर के प्रॉब्लम को सॉल्व करने में होना चाहिए, लेकिन यह भी बात सही है कि आज के टाइम में, आज जो दुनिया की सिचुएशन है, दुनिया इस कगार पर खड़ी है जहां पर बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिस पर चर्चा करना बाकी है, जिस पर नए नियम बनेंगे। जैसे मैंने बोला कि क्लाइमेट चेंज हो, या फिर डेटा सुरक्षा की बात हो, या फिर ग्लोबल ट्रेड की बात हो, या फिर नॉन प्रोलिफरेशन की बात हो, क्लाइमेट चेंज की बात हो, बहुत सारे ऐसे मुद्दे अभी दुनिया के सामने हैं जहां पर दुनिया के देशों को क्या है, मिल करके उसका समाधान निकालने की आवश्यकता है। और यहां पर अगर हम अपना पार्टिसिपेशन नहीं रखते, अगर हम इन मुद्दों पर शामिल नहीं होते, तो कहीं ना कहीं भारत के हितों की यहां पर रक्षा नहीं हो पाएगी। तो जो एक महत्वाकांक्षा है हमारी कि हम अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर क्या करें, एक्टिवली पार्टिसिपेट करें, उसमें भाग लें, उनको सुलझाने का प्रयास करें, तो हमें वो जो प्रयास है वो करना चाहिए, क्योंकि हम अब उस सिचुएशन में पहुंच गए हैं कि हमने काफी प्रगति कर ली है। हमारे, हमारे पक्ष में बहुत सारे देश हैं, उनके साथ हमारे क्या रिश्ते अच्छे हैं। भले ही हमारे देश में प्रॉब्लम है, हमें उन पर तो ध्यान देना ही है, लेकिन जो अंतर्राष्ट्रीय दायित्व है भारत का, उसको भी उसे निभाने का प्रयास करना चाहिए। तो देखिए यहां पर क्या है ना, इस पूरे लेख में दोनों बातें बहुत ही बैलेंस तरीके से बताई गई हैं। जब यह क्वेश्चन आपके सामने आएगा कि जो भारत की अंतर्राष्ट्रीय महत्वाकांक्षाएं हैं, क्या भारत को उसे पूरा करने का प्रयास करना चाहिए, क्या जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे हैं उसके सोल्यूशन निकालने में भारत को एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए, आप अपना क्या रखें, विचार रखें। तो जब आपके विचारों को रखने की बात होती है तो विचार दोनों तरह के विचार आपको अपने उत्तर में लिखने होंगे। एक विचार वो जो ये कहता है कि नहीं, भारत को क्या करना चाहिए, इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए, और दूसरा विचार वो है कि जो ये कहता है कि अभी तो घर में ही इतना सारा प्रॉब्लम है, तो हम पहले अपने घर के प्रॉब्लम को ठीक करें या फिर अंतर्राष्ट्रीय मामलों में हम जाकर के झगड़ा सुलझाएं। तो दोनों बातों को आपको सिलसिलेवार ढंग से डेटा के साथ क्या करना होगा, रखना होगा। बहुत ही सही तरीके से पक्ष और विपक्ष की बातों को आपको सामने रखनी होगी और कंक्लूजन में फिर आपको यह बताना होगा कि हाँ, कि अगर हम अभी दुनिया के जो अहम मुद्दे हैं उस पर अभी पार्टिसिपेट नहीं करेंगे तो फिर कहीं ना कहीं जो हमारे राष्ट्रीय हित हैं, हम उनको अगर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर नहीं रखेंगे तो फिर कहीं ना कहीं भारत को इससे आगे चल करके नुकसान होगा। तो एक तरीके से देखा जाए तो जो भारत का एक जो सपना है कि वो भी क्या करे, इंडियाज ग्रेट पावर एम्बिशंस, एक महान शक्ति के रूप में दुनिया में क्या है जाना जाए, उसको पूरा करने का समय आया है या नहीं आया है, भारत को प्रयास, भारत को इसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए, उस पर ये आपको बहुत सारे डेटा देता है, ओपिनियन देता है, जिसको कि समझना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। तो काफी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक था जिसको कि मैंने आपको सिलसिलेवार ढंग से समझाने का प्रयास किया। इस पर मैं एक क्वेश्चन भी दूंगा, सेम टू सेम मिलता जुलता, जिसको कि आपको क्या करना होगा, लिखना होगा। आगे बढ़ते हैं और यहां पर जो है एक और न्यूज देख लेते हैं, न्यूज नंबर टू। जो दूसरा न्यूज है वहां पर एक संस्था की चर्चा की गई है, ईडी की, यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की, और उसके पावर को लेकर के हमेशा जो है कंट्रोवर्सी बनी रहती है, आप सभी जानते हैं। अब यहां पर क्या है कि जो ईडी के पावर हैं उससे जुड़े हुए जो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट हैं, ये आपके लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। तो सुप्रीम कोर्ट के जो पास्ट जजमेंट हैं prevention of money laundering act को लेकर के या फिर ईडी के पावर को लेकर के, वो काफी इंपॉर्टेंट है, जिसकी यहाँ पे चर्चा की गई है। दो तीन ऐसे इंपॉर्टेंट जजमेंट है जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। तो सबसे पहले आप सभी को पता होगा कि ईडी जिसकी हम लोग बात करते हैं, आखिर वो ईडी है क्या। तो आप सभी जानते हैं कि ईडी क्या है। हमारे देश में जो भी आर्थिक अपराध होते हैं उसकी जांच करने के लिए जो है एक संस्था बनाई गई। इसका निर्माण कब किया गया? It was established in 1956 under the Department of Economic Affairs. तो याद रखिएगा कि अभी जो है वो किसके अंदर काम करता है, Department of Revenue, Ministry of Finance. लेकिन जब इसकी स्थापना की गई थी तो ये जो था वही मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ही कह सकते हैं। और यहां पर जो है इसका मेन काम क्या है, दो जो हमारे देश में लॉज हैं, एक है the foreign exchange management act जिसको हम लोग बोलते हैं फेमा, और दूसरा है prevention of money laundering act 2002 जिसको हम लोग बोलते हैं पीएमएलए। तो prevention of money laundering act और दूसरा हो गया आपका फेमा जिसको हम लोग बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। इन दोनों लॉज को इन्फोर्स करना इसका क्या है, सबसे पहला मकसद है। यानी कि अगर आपके देश में कोई आर्थिक अपराध कर रहा है, अगर आपके देश में कोई मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है, तो इसका काम है, ईडी का काम है उसकी जांच करना। तो सबसे पहले आपको यह ध्यान में रखना है कि आखिर जो ईडी है उसका फंक्शन क्या है, आखिर वो क्या करता है। और आप देखोगे कि जो prevention of money laundering act है उसके तहत ईडी को जो है काफी सारे पावर दिए गए हैं। किसी से किसी के घर की तलाशी लेने का पावर, किसी को गिरफ्तार करने का पावर, किसी से पूछताछ करने का पावर, इस तरह के पावर जो है ईडी को दिए गए हैं। और अभी आप देखोगे कि ये जो पावर्स है वो काफी जो है कंट्रोवर्शियल हो चुके हैं, काफी जो है चर्चा का विषय बने हुए हैं। अब सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है, ईडी को जो पावर दिए गए हैं उस पर जो है सुप्रीम कोर्ट के क्या डिस्कशन है, डिसीजंस है, उसको लेकर के ये पेपर में काफी इंपॉर्टेंट जो आ, मामले हैं उनकी चर्चा की गई है। जैसे यहां पर आपको ध्यान में रखना है एक केस जो कि हाल फिलहाल का ही है, 2022 का केस, ईडी का जो पावर है उसको लेकर के हुआ। और केस क्या है, विजय मदनलाल चौधरी बनाम भारत संघ का मामला। विजय मदनलाल चौधरी बनाम भारत संघ का मामला 2022 में इस पर जो है निर्णय आया और सुप्रीम कोर्ट ने जो है, देखिए ईडी को जो भी पावर दिए गए हैं उससे जुड़ा हुआ एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट इसको माना जा सकता है। और सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में क्या किया, ईडी को जो पावर दिए गए हैं अलग-अलग धाराओं में prevention of money laundering act के, उसको उन्होंने अपहोल्ड करने का काम किया। मतलब कि माना कि आर्थिक अपराध जो हमारे देश में होते हैं उसकी जांच करने के लिए, उसकी सिवियरिटी को देखते हुए ये पावर ईडी को दिए गए हैं, वो एकदम सही है। जैसे यहां पर आप देखोगे तो prevention of money laundering act का जो धारा 19 है उसको लेकर के यहां पर चैलेंज किया गया था इस केस में। धारा 19 क्या है? धारा जो 19 है prevention of money laundering act का, वो उस तरीकों के बारे में बात करता है कि आखिर अगर कोई व्यक्ति मनी लॉन्ड्रिंग के अपराध में लिप्त है तो उसे किस तरीके से गिरफ्तार किया जा सकता है। इसके, इससे जुड़ा हुआ यहां पर बातें कही गई हैं। अब इसको जब चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए, चूंकि जो धारा 19 है prevention of money laundering act का, वो ये कहता है कि जो ईडी है वो बिना वारंट के किसी भी व्यक्ति को अगर उसको शक लगता है कि वो मनी लॉन्ड्रिंग के अपराध में संलिप्त है तो उसको क्या कर सकती है, वो गिरफ्तार कर सकती है। अब इसी को जो है चैलेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस तरह के पावर ईडी को देना जरूरी है, क्योंकि देखिए जो आर्थिक अपराध होते हैं उनकी प्रवृत्ति अलग होती है। आर्थिक अपराध के तार बहुत लंबे जुड़े होते हैं, बहुत छिपे हुए तार होते हैं, और कहीं ना कहीं इन्वेस्टिगेशन को पूरा करने के लिए, इन्वेस्टिगेशन को सही तरीके से चलाने के लिए जो है ईडी को यह पावर दिया गया prevention of money laundering act के धारा 19 में कि वो बिना वारंट के भी किसी को क्या कर सकता है, गिरफ्तार कर सकता है। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट का यह भी कहना था कि धारा 19 में जो है उन सभी बातों का उल्लेख है जिससे कि ईडी जो है इसका दुरुपयोग न कर पाए। ऐसा नहीं है कि आप जो है मनी लॉन्ड्रिंग नहीं कर रहे हैं, आप एकदम साफ सुथरे इंसान हैं, आपने कोई आर्थिक अपराध नहीं किया है, फिर भी जानबूझ करके ईडी जो है आपको उठा करके ले जाए, तो इस तरह के काम ईडी नहीं कर सकता, क्योंकि यहां पर कुछ सेफगार्ड भी दिए गए हैं। हाँ, अगर आप पर शक है कि आपने मनी लॉन्ड्रिंग किया है, अगर आपके तार किसी न किसी अपराध से जुड़ रहे हैं, तो फिर यहाँ पर ईडी को यह पावर होना चाहिए कि वो क्या करे, आपकी गिरफ्तारी करके आपसे इंट्रोगेशन वगैरह करे। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पावर को क्या किया, सही माना, गलत नहीं माना। इसके अलावा जो है इसी की धारा जो 50 है उसको लेकर के भी केस किया गया था। इसी केस में कहा गया कि जो धारा 50 के तहत जो ईडी को यह पावर दिया गया है कि वो किसी भी आरोपी को क्या कर सकता है, बुला सकता है, बयान दर्ज कर सकता है, तो इसको भी चैलेंज किया गया। इस पावर को भी सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, सही माना, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का यह साफ-साफ कहना था कि जो ईडी है उसका काम सिर्फ ये नहीं है कि जो लोग मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं उनको सजा दिलवाना, बल्कि ईडी का काम यह भी है कि आगे चल करके कोई और व्यक्ति जो है मनी लॉन्ड्रिंग ना कर पाए। तो इसीलिए ये पावर दिया गया ईडी को वो बिल्कुल सही है। तो एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट जिसमें जो है ईडी के कंट्रोवर्शियल पावर को लेकर के चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में, और विजय मदनलाल चौधरी बनाम भारत संघ के मामले में कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को जो पावर दिए गए हैं गिरफ्तारी करने के, पूछताछ करने के, उन सभी को क्या किया, अपहेल्ड, उनको सही माना, लेकिन कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिए कि हाँ उसका गलत इस्तेमाल ना किया जाए। तो आपको ये जो केस है ना उसको ध्यान में रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है ये। अब देखिए क्या है, इसी से जुड़ा हुआ कुछ और केसेस जो हैं चर्चा की गई है इसी न्यूज में। जैसे आप देखोगे कि एक तो हमने ये देख लिया कि हाँ जो विजय मदनलाल चौधरी बनाम भारत संघ का मामला था उसमें जो कंट्रोवर्शियल पावर है ईडी के उसको सुप्रीम कोर्ट ने सही माना, लेकिन सेफगार्ड का उपयोग यहां पर करना चाहिए इसके बारे में भी कहा। इसके अलावा कुछ और जजमेंट है जिसकी यहां पे चर्चा की गई है। जैसे एक बात होती है ना कि, अ, 15 दिनों, मान लीजिए किसी व्यक्ति को हिरासत में लिया गया किसी अपराध में, तो 15 दिनों का टाइम खत्म होने के बाद क्या उस व्यक्ति को जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाए या फिर जो पुलिस कस्टडी है उसमें भेजा जाए, इसको लेकर के बार-बार जो है चर्चाएं होती रहती हैं। अब देखिए इसी से जुड़ा हुआ एक केस है, केस का नाम क्या है, केंद्रीय जांच ब्यूरो बनाम अनुपम जे कुलकर्णी। ये 1992 में जो है इसका जजमेंट आया। तो CBI versus, CBI versus Anupam J Kulkarni. और यहां पर जो है इसी बात को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरिटी प्रदान की कि आखिर जब किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो गिरफ्तार की तारीख के 15 दिनों के बाद, गिरफ्तार की तारीख के 15 दिनों के बाद उस व्यक्ति को पुलिस हिरासत में जो है रखने की अनुमति नहीं दी जाएगी। उसे जो है अगर मान लीजिए हिरासत में रखना है, पूछताछ करनी है, तो 15 दिन खत्म होने के बाद उसकी जो रिमांड है वो केवल क्या हो सकती है, न्यायिक हिरासत यानी कि जुडिशियल कस्टडी। तो 15 गिरफ्तारी के 15 दिनों के बाद किसी भी व्यक्ति को क्या क्या करना चाहिए, जुडिशियल कस्टडी में भेजना चाहिए, न्यायिक हिरासत में भेजना चाहिए, ना कि पुलिस कस्टडी में। तो ये क्लियरिटी जो है यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में जारी किया कि 15 दिनों का टाइम बीतने के बाद हमें क्या करना चाहिए, उस व्यक्ति को जुडिशियल कस्टडी में ही भेजना चाहिए, पुलिस हिरासत में उसे नहीं भेजना चाहिए। हाँ, अगर उस व्यक्ति पर दो तीन मामले अलग-अलग मामले चल रहे हैं तो अलग-अलग मामलों में फिर न्यायिक हिरासत और सॉरी अलग-अलग मामलों में जो पुलिस कस्टडी है उसको बढ़ाया जा सकता है। लेकिन अगर एक ही मामला चल रहा है, एक ही तरह का मामला चल रहा है, तो वहां पर गिरफ्तारी के 15 दिनों के बाद जो है यहां पर सुप्रीम कोर्ट का यह कहना था कि उस व्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ न्यायिक हिरासत में ही भेजा जाना चाहिए, जुडिशियल कस्टडी में ही भेजा जाना चाहिए। तो ये एक केस है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सीबीआई वर्सेस अनुपम जे कुलकर्णी। तो जो बातें कही गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वो इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर देखिए एक और कंट्रोवर्शियल जजमेंट जो थोड़ा बहुत इससे क्या है, उल्टा है। अभी हमने क्या कहा, सीबीआई वाले मामले में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि गिरफ्तारी के 15 दिनों के बाद उस व्यक्ति को जिसको आपने गिरफ्तार किया है उसे पुलिस कस्टडी में ना भेज करके कहां भेजा जाना चाहिए, जुडिशियल कस्टडी में। लेकिन देखिए यहां पर 2022 में ही एक और केस हुआ था जिसका नाम था डॉक्टर मानिक भट्टाचार्य वर्सेस रमेश मलिक। अब यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो वो जजमेंट था जिसकी हमने चर्चा की अभी 1992 वाला, वो तो सीबीआई के लिए था। सीबीआई एक अलग एजेंसी है, ईडी एक अलग एजेंसी है। सीबीआई जिन तरीकों के केसेस को डील करती है उनका स्वरूप अलग होता है और ईडी जिन केसेस को डील करती है उसका स्वरूप अलग होता है। और इसीलिए किसी एक जांच एजेंसी के लिए दिया गया जो आदेश है वो दूसरे जांच एजेंसी पर लागू हो उसी तरीके से ये कोई जरूरी नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में क्या कहा, कहीं ना कहीं ये ईडी के पक्ष में जाता है कि ठीक है, हमने सीबीआई के मामले में तो ये कहा था कि गिरफ्तारी के 15 दिनों के बाद आप उसकी पुलिस कस्टडी में उसको नहीं रख सकते, बल्कि उसको जुडिशियल कस्टडी में भेजा जाना चाहिए। लेकिन ईडी के मामले में भी ये लागू होगा ये कोई जरूरी नहीं है। यानी कि अगर हो सकता है कि ईडी के मामले में आपकी जो पुलिस कस्टडी है उसको 15 दिनों के बाद भी बढ़ाया जा सकता है। तो ये सारे जो जजमेंट है ना, जो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत एक दूसरे से भिन्न है, उनको समझना बहुत ही जरूरी है। अब देखिए एक और केस है यहां पर जो कि इसका जिक्र इस आज के न्यूज में किया गया, पी चिदम्बरम बनाम डायरेक्टरेट ऑफ इन्फोर्समेंट यानी कि ईडी, और 2019 में जो है इस पर फैसला आया। अब देखिए यहां पर कोर्ट का क्या कहना था। कोर्ट का यह कहना था कि चूंकि ईडी जो है बहुत ही सेंसिटिव मामलों की जांच करती है जो कि फाइनेंशियल क्राइम से जुड़े हुए हैं, आर्थिक अपराध काफी गंभीर होते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग इतना मनी लॉन्ड्रिंग के केस को जांच करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जो मनी लॉन्ड्रिंग है उसके तार बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं और बहुत लंबे समय से वो सारी चीजें प्लानिंग करके की जाती है। तो इस तरह की जब चीजों पर आप क्या करते हैं, जांच करते हैं, तो कुछ पावर जो है एक्स्ट्रा पावर ईडी को दिए जाने चाहिए। अब देखिए ये जो केस था ना पी चिदम्बरम बनाम डायरेक्टर ऑफ इन्फोर्समेंट, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, इसने सुप्रीम कोर्ट इसमें जो है सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था, जो पी चिदम्बरम है उनके एंटीसिपेटरी बेल का जो उन्होंने जो एंटीसिपेटरी बेल के लिए उन्होंने जो अर्जी लगाई थी उसको यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। आप सभी जानते हैं एंटीसिपेटरी बेल क्या होता है, थोड़ा मुझे बताइएगा, मैं भी आपको बता देता हूं कि एंटीसिपेटरी बेल क्या है। मान लीजिए आपको लगता है कि किसी मामले में आपकी गिरफ्तारी हो सकती है, तो आप पहले ही अदालत में जाकर के क्या करते हैं, जमानत मांग लेते हैं, उसको क्या बोला जाता है, एंटीसिपेटरी बेल। लेकिन यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया एंटीसिपेटरी बेल की अर्जी को। क्या कहा कि ईडी के ईडी जिन मामलों की जांच कर रही है वो आर्थिक अपराध जुड़े हुए हैं, और यहां पर जो है उनको कस्टडी में, आप जिस व्यक्ति के बारे में वो जांच कर रहे हैं उसको कस्टडी में रखना उसके लिए कभी-कभी क्या हो जाता है, बहुत ही जरूरी हो जाता है। तो ऐसे मामलों में एंटीसिपेटरी बेल आंख मूंद करके जो है अदालतें नहीं दे सकती, और इसी का हवाला देकर के सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, एंटीसिपेटरी बेल को, अर्जी को खारिज कर दिया। तो कहने का मतलब यह है कि ईडी को लेकर के जो कंट्रोवर्सी है वो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। खुद सुप्रीम कोर्ट के जो अलग-अलग जजमेंट है वो भी कहीं ना कहीं कॉन्ट्राडिक्ट हैं। तो जो तीन चार, देखिए एक स्टूडेंट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, जो भी तीन चार यहां पर जजमेंट का जिक्र है उसको आप क्या करें, अपने पास नोट डाउन करके रख लें। भविष्य में जहां जिसकी भी जरूरत पड़ेगी हम क्या करेंगे, उसका उपयोग कर लेंगे। तो चाहे ये मामला हो पी चिदम्बरम बनाम डायरेक्टर ऑफ इन्फोर्समेंट 2019 वाला, या फिर अभी हमने देखा कि जो सबसे पहला जो मामला था विजय मदनलाल चौधरी बनाम भारत संघ, ये केस भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जितने भी चार केसेस का जिक्र इस न्यूज में किया गया है उसको आप लोग क्या करें, एक बार जरूर नोट डाउन कर ले। मैंने सही तरीके से इसको बताने का प्रयास किया है, आपके पास ये चीजें होनी चाहिए ताकि ईडी के ऊपर अगर कभी भी कोई चर्चा हो तो उससे जुड़े हुए अलग-अलग जो केसेस हैं उसकी आप यहां पर क्या कर सके, चर्चा कर सकें। तो बस इतना ही उस पूरे न्यूज में जो अलग-अलग जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट के उसको आप लोग क्या कर लेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, नोट डाउन करेंगे, इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो ये हमारा दूसरा न्यूज था। आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं तीसरे न्यूज को। और तीसरा न्यूज में भी आपको बहुत कुछ ज्यादा टाइम देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि देखिए क्लाइमेट टारगेट और क्लाइमेट चेंज को लेकर के काफी सारी चर्चाएं हमने की हैं, पेरिस एग्रीमेंट को लेकर के काफी सारी चर्चाएं हुई हैं, और यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो क्लाइमेट टारगेट सेट किया गया है अभी, वो कहीं ना कहीं क्या है, आउटडेटेड हो चुका है। मतलब कि जो कहा जाता है कि प्री इंडस्ट्रियल एरा से जो तापमान है हमारा, हम कोशिश करेंगे कि इस सदी के अंत तक उसमें 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा का बढ़ोतरी ना हो, तो इस टारगेट को अचीव करना क्या है, नामुमकिन है। और अगर हम अचीव कर भी लेते हैं फिर भी यहां पर यह कहा जा रहा है कि जो जलवायु में परिवर्तन होगा उसके कारण वो काफी भयावह होने वाला है, काफी भयावह। इसीलिए हमें एक नए तरीके से टारगेट सेट करना चाहिए। और यहां पर भारत के बारे में भी यह कहा गया कि भारत को भी अपना जो टारगेट है जलवायु परिवर्तन को लेकर के, इमिशन को कम करने को लेकर के, उसे उसे क्या करना चाहिए, परिवर्तित करना चाहिए। तो कहने का मतलब यहां पर यह सिर्फ सीधा सीधा है कि जिस टारगेट को अचीव करने को लेकर के दुनिया काम कर रही है वो आउटडेटेड हो चुका है। यहां पर लेखक का यह कहना है अगर हम उसमें से कुछ भी अचीव कर पाते हैं तो भी आप देखोगे कि जलवायु परिवर्तन में के जो इफेक्ट हैं वो दुनिया पर वो इतने भयावह होंगे कि फिर हो सकता है कि दुनिया का अंत ही ना शुरू हो पाए। तो थोड़ा सा जो है आप लोग ये ध्यान रखिएगा कि जो पेरिस एग्रीमेंट है वो क्या है। आप लोगों ने काफी सारी चर्चाएं सुनी भी होंगी और आपको पता भी होगा कि आखिर इसमें क्या-क्या प्लान किया गया है कि किस तरीके से इमिशन को क्या किया जाए, कम किया जाए। हर देश जो है अपना टारगेट सेट कर रहा है कि वो नेट जीरो 2050 तक, 2060 तक, 2070 तक क्या कर लेगा, अचीव कर लेगा। हर देश क्या कर रहा है, अपने अपने देश में रिन्यूएबल एनर्जी को बढ़ाने का प्रयास कर रहा है, उसके लिए उसके लिए टारगेट सेट कर रखे हैं। तो यहां पर आप देखोगे कि जो गोल है उसकी चर्चा तो हमने की ही कि हमें ये ट्राई करना है कि इस सदी के अंत तक जो तापमान है उसमें 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा का बढ़ोतरी ना हो। अगर बढ़ोतरी होता भी है तो कम से कम 2 डिग्री को तो वो पार ना करे। तो बहुत सारे इसमें कदम उठाने की बात कही गई थी, जैसे यहाँ पर यह कहा गया कि क्लाइमेट न्यूट्रलिटी 2050 तक हमें क्या कर लेना है, अचीव कर लेना है, है ना। जो क्लीन टेक्नोलॉजी है उसका हमें प्रचार प्रसार करना है, फॉरेस्ट जो है उसका रोल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो हमें पूरी दुनिया में जो जंगल है उनको बचाने को लेकर के काम करना है। तो ये सा-, बहुत सारी चीजें जो है यहाँ पर कही गई हैं, लेकिन लेखक का ये साफ-साफ कहना है कि ये सब कागजों पर है, धरातल पर अगर देखा जाए तो जिस तरीके से प्रगति हो रही है वो नाकाफी है और किसी भी तरीके से हम इस टारगेट को अचीव नहीं कर पाएंगे। यानी कि दुनिया के तापमान में जो बढ़ोतरी है वो 2 डिग्री से ज्यादा हो सकती है इस सदी के अंत तक, और उस सदी से पहले भी हो सकती है।
तो यहाँ पर बस आपको इसका जो भावना है ना उसको समझना है, क्या कहा जा रहा है। इस पर काफी सारे लेखों पर चर्चा हो चुकी है कि टारगेट हम अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। मैंने भी आपको इन चीजों को पढ़ाया है। थोड़ा सा ये देख लीजिएगा कि भारत का टारगेट है क्या, क्लाइमेट चेंज को लेकर के भारत के टारगेट्स क्या हैं। मैंने आपको दे दिया है कि भारत क्या करना चाह रहा है। जैसे आप सभी जानते हैं कि हम ये चाहते हैं कि 2030 तक हम ये प्रयास करेंगे कि जो हमारे जो कार्बन इमिशन, जो कार्बन इंटेंसिटी था 2005 में, उससे हम क्या करें, 40 से 45% की कमी करें। तो इस तरह के टारगेट भारत ने रखे हैं। आप सभी जानते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर के, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के हमारे टारगेट हैं। हम ये चाहते हैं कि 2030 तक हम जितना भी बिजली का उत्पादन करते हैं उसका 50% कम से कम हमारा जो रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी है, यानी कि जो अक्षय ऊर्जा है, उससे हम प्राप्त करें। तो ये हमारे टारगेट हैं। तो यहां पर यही कहा गया है कि भारत को भी अपने टारगेट को और मॉडिफाई करना चाहिए, पूरी दुनिया को ही मॉडिफाई करना चाहिए, नहीं तो फिर जलवायु परिवर्तन के जो, जो विभीषिकाएं हैं वो आपको और गंभीर रूप से देखने को मिलेंगी। अल नीनो तो आपने हाल फिलहाल में ही पढ़ा है। तो थोड़ा सा इसकी भावना को ही आपको ध्यान में रखना है। मैंने जो बता दिया बस उतना काफी है। इस न्यूज में पढ़ करके अपना टाइम वेस्ट आप लोग मत कीजिएगा। तो यहां पर जो है इस न्यूज को भी यहां पर मैंने कवर कर दिया है। एक और न्यूज जिसको आपको पढ़ना पड़ेगा, खुद से पढ़ना पड़ेगा। यहां पर जो फोर्थ न्यूज है, टेलिंग टाइम विथ जियोलॉजी। तो आप सभी जान रहे हैं कि एक नया चर्चा अभी शुरू हो चुका है कि दुनिया में जो है नए युग की शुरुआत हो चुकी है। कुछ लोगों का यह कहना है कि नए युग की शुरुआत हो चुकी है। तो जो पृथ्वी का पूरा का पूरा टाइमलाइन है उसको हम कितने भागों में बांटते हैं, जो नई चर्चा है वो क्या है, इसको लेकर के यहां पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें कही गई हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, छोटा सा न्यूज है लेकिन काफी सारी जानकारी आपको देता है। जैसे यहां पर आप ध्यान रखिएगा, अगर हम बात करते हैं जो जियोलॉजिकल एरा है, यानी कि पृथ्वी के जो उम्र है उसको अगर हम अलग-अलग युग में बांटें तो चार युग जो हैं हम लोग जानते हैं। नाम को याद रखना है, ईयर याद रखना है। जैसे यहां पर क्या कहा गया कि जो पहला एरा है पृथ्वी के पूरे लाइफ का, वो क्या है, उसको हम लोग बोलते हैं pre Cambrian era, pre Cambrian युग, जिसकी शुरुआत कब से होती है, 4.6 बिलियन ईयर एगो। तो पृथ्वी का जो जीवन काल, तो उसमें जो सबसे पहला युग है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्री कैम्ब्रियन एरा, जिसकी शुरुआत होती है आज से 4.6 बिलियन ईयर एगो, जब हमारे देश, जब हमारा जो प्लेनेट, प्लेनेट है उसका फॉर्मेशन हुआ और emergence of the first life planet पर जो है जब पहली बार जीवन दिखा, वहां से इसकी क्या होती है, शुरुआत होती है। तो क्या बोलते हैं इसको हम लोग, प्री कैम्ब्रियन युग।
आगे चल करके जो दूसरा युग है उसका नाम क्या है? पेलोजोइक एरा, जिसकी शुरुआत होती है 541 million to 252 million years ago. तो ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। तो इसको आपको नोट डाउन करना चाहिए, सारी बातों को नोट डाउन कर लेना। जैसे मैंने बोला पहला एरा, दूसरा एरा क्या है, पेलोजोइक एरा, जो कि 541 million to 252 million year, year ago इसका जो है काल माना जाता है। और इस दौरान क्या हुआ था, इस दौरान तो पृथ्वी पर जो है कॉम्प्लेक्स लाइफ, जैसे मछलियाँ हैं, प्लांट्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, एम्फीबियंस हैं, जैसे मगरमच्छ वगैरह, सांप वगैरह, इनकी जो है उत्पत्ति हुई। तो ये एक अलग युग की शुरुआत हुई। जो थर्ड एरा है पृथ्वी के जीवन चक्र में, उसको हम लोग बोलते हैं मेसोजोइक एरा, है ना, जिसकी शुरुआत क्या है, lasting from 252 million years until 66 million years ago. तो ये उसका क्या हो गया, कालखंड हो गया। और इसमें कहा जाता है कि इसी, इसी एरा में जो है डायनासोरस, डायनासोर वो दिखाई दिए थे, जो बहुत अलग-अलग तरह के जो बर्ड्स हैं, फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, उनकी उत्पत्ति यहाँ पर हुई थी। इसके बाद जो चौथा एरा है जो अभी चल रहा है, इसको हम बोलते हैं सिनोजोनिक एरा, जो कि 66 मिलियन ईयर अगो शुरू हुआ और अभी तक क्या है, चल रहा है। तो चौथा युग जिसका नाम क्या है, सिनोजोनिक एरा। और यहाँ पर जो है जो मॉडर्न एनिमल जो भी देखे जाते हैं उनकी उन, उनको जो है धरती पर देखा गया। तो ये चार एरा में हम लोग अभी क्या करते हैं, जो भी लाइफ स्पैन है किसका, पृथ्वी का, उसको हम लोग बांटते हैं। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी युग के बारे में आपसे पूछा जा सकता है कि किस युग में क्या हुआ, क्या उसकी विशेषताएँ थी, जिसको लेकर के इस न्यूज में क्या किया गया है, चर्चा किया गया है। आजकल कुछ लोगों का ये दावा है कि जिस एरा को हम लोग मान रहे हैं कि वो चल रहा है, जैसे जो चौथा एरा है जिसको हम बोलते हैं सेनोजोनिक एरा, हम मानते हैं कि उसकी शुरुआत हुई थी आज से 66 मिलियन ईयर एगो और वो अभी तक चल रहा है। कुछ विशेषज्ञों का ये कहना है कि वो एरा खत्म हो चुका है और एक नए युग में जो है पृथ्वी जो है प्रवेश कर चुकी है। तो कुछ लोगों का ये कहना है, जिसको हम लोग बोलते हैं ना एंथ्रोपोसिन, जिसका नाम है, जो एक नए युग की बात कर रहे हैं, एरा की बात कर रहे हैं, उसका नाम क्या है, एंथ्रोपोसिन एरा, जिसमें यह कहा गया है कि इसकी शुरुआत जो है 1950 के 1950 में ही हो चुकी है।
तो बहुत सारे लोग का ये मानना है कि जो चौथा एरा हम मान रहे हैं कि वो चल रहा है वो खत्म हो चुका है और एक नया युग जो है उसमें पृथ्वी जो है प्रवेश कर चुका है, जिसको लेकर के काफी सारे न्यूज जो है आपने देखे होंगे। तो क्या बोला जा रहा है, एंथ्रोपोसिन एरा। और एंथ्रोपोसिन वर्किंग ग्रुप के द्वारा इसको लेकर के एविडेंस भी दिए गए हैं कि जो युग चल रहा है एक्चुअली में वो खत्म हो चुका 1950 में ही और एक नए युग की शुरुआत जो है हो चुकी है। तो इसको लेकर के भी क्या है यहाँ पे चर्चा किया गया है। तो अगर आप देखोगे ना तो काफी सारे जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो इस छोटे से न्यूज में है। तो जो चार एरा जिसको हम मान के चलते हैं युग, उसकी भी चर्चा है, कौन से युग में क्या घटनाएँ घटी उसके बारे में भी चर्चा है, और जो एक नया अभी चल रहा है कि नहीं एक नए युग की शुरुआत हो चुकी है पृथ्वी पर, जिसको हम लोग बोलते हैं एंथ्रोपोसिन, उसके बारे में भी यहाँ पे चर्चा है। तो थोड़ा सा इस न्यूज को आप लोग क्या करेंगे, जरूर कवर करेंगे। क्लास खत्म होगा, पेपर देखिए, आ, बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर फिजिकल कॉपी नहीं आती है किसकी, The Hindu की, लेकिन आजकल तो डिजिटल जमाना है ना, तो आप आराम से जो डिजिटल कॉपी है, मैं भी डिजिटल कॉपी से ही न्यूज़ बनाता हूँ, तो डिजिटल जो कॉपी है उसको आप डाउनलोड कर लें आराम से, वहां से क्या करें अपने मोबाइल्स में या फिर लैपटॉप में। थोड़ा सा पढ़ने में दिक्कत होता जरूर है, लेकिन अगर आपके घरों पे नहीं आता है The Hindu तो आप डिजिटल माध्यम से क्या कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट न्यूज को पढ़ सकते हैं। तो जरूर इसको पढ़िए और नोट्स बनाने का प्रयास कीजिए ना। UPSC के तैयारी में सबसे जो डिफिकल्ट काम है वो क्या है, अपने Current Affairs का एक अच्छा नोट्स बनाना, या तो ऐसे सोर्स होना जहां से आपको Current Affairs अच्छे क्वालिटी का मिलता रहे। तो थोड़ा सा कुछ आपको भी लिखना होगा, कुछ आपको मैगजीन के थ्रू आपको मिल जाएंगे, पेपर के थ्रू कटिंग्स जो पीडीएफ वगैरह वो मिल जाएंगे। तो थोड़ा मेहनत करना होगा सबसे ज्यादा किसमें, Current Affairs में। ये सबसे कॉम्प्लिकेटेड टास्क है UPSC की तैयारी में कि Current Affairs को हम कैसे संभालें, ठीक है। तो थोड़ा सा पढ़ने की भी आदत डालिए। मैंने बता दिया कि ये न्यूज इंपॉर्टेंट है, इसका मतलब आप पांच मिनट इसको जरूर देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और टॉपिक्स देख लेते हैं जो कि आपके लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। जैसे इसको बस देख लीजिएगा, यहां पर जो है दो ऐसे टेररिस्ट ग्रुप की चर्चा है। जैसे यहां पर यह कहा गया है कि NIA files chargesheet against nine accused link to BKI and Khalistan Tiger Force. तो थोड़ा सा ये देख लीजिएगा कि ये जो बीकेआई है या फिर जो खालिस्तान टाइगर फोर्स है, इसकी स्थापना कब हुई थी और किन चीजों को लेकर के ये काम करता है। तो बस इसीलिए इस न्यूज को मैंने लिया। इसको आप लोग क्या करेंगे, एक बार जरूर देखेंगे, क्योंकि ये इंटरनल सिक्योरिटी का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या है, न्यूज है। तो थोड़ा सा इसको देख लीजिएगा, बाकी इसमें और कुछ नहीं है ज्यादा कुछ, है ना। बस यही देख लेना है कि वो दोनों जो एजेंसियां हैं, जो टेररिस्ट ग्रुप हैं, उनकी स्थापना क्या हुई और किन उद्देश्यों के लिए हुई। आगे बढ़ते हैं, एक और इंपॉर्टेंट न्यूज जिसको कि आपको क्या कर लेना है, ध्यान से पढ़ना है, क्या है? Farmers protest bring water to Chambal canals after two decades. अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, देखिए न्यूज पढ़ करके वहाँ से कुछ जानकारियाँ निकालना। अब जैसे आप देखोगे इस न्यूज में आपको बोलोगे कि क्या इंपॉर्टेंट है सर, तो सबसे इंपॉर्टेंट हो गया चंबल कैनाल्स प्रोजेक्ट, है ना, जिसके बारे में मैंने यहाँ पर चर्चा की है। तो न्यूज में ऐसी कोई बात नहीं है जिसको लेकर के आपसे एग्जाम में कुछ क्वेश्चन पूछ लिया जाए। न्यूज के हेडिंग्स में ही आपको एक टॉपिक छुपा हुआ है और टॉपिक है कि चंबल कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट आखिर है क्या, कब इसकी शुरुआत हुई और ये प्रोजेक्ट में क्या-क्या करने का काम किया गया था। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इस न्यूज में बस आपको ध्यान क्या रखना है कि आपको चंबल कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट के बारे में एक नोट्स बना लेना है। मैंने आपको यहाँ पर दे दिया है। जैसे यहाँ पर क्या कहा गया कि जो चंबल कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट है is related to the Yamuna basin. और यहाँ पर आप देखोगे तो दो स्टेट्स राजस्थान और मध्य प्रदेश के द्वारा जो है इस प्रोजेक्ट की ज्वाइंटली क्या किया गया, शुरुआत किया गया। और यहाँ पर आप देखोगे कि ये इस प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई 1954 में। तो जो हम लोग बोलते हैं ना कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लान, तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में ही इस चंबल कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट का क्या किया गया, आधारशिला रखा गया। इसीलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान, और वहाँ पर जो है क्या किया गया था, चंबल कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी गई। और इसका मतलब इसके, इसके, इसका उद्देश्य क्या था, इसका उद्देश्य क्या था कि राजस्थान और मध्य प्रदेश के एरिया में लोगों को पीने का पानी मुहैया कराना। आप देखोगे इरिगेशन मतलब वहाँ पर जो खेती के लिए पानी मुहैया कराना, पीने के लिए पानी मुहैया कराना, जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी है उसके जनरेशन के लिए बाँध बनाना, है ना, कंजर्वेशन ऑफ सॉइल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट, ये इसके क्या थे, उद्देश्य थे इस पूरे के पूरे प्रोजेक्ट के। और क्या कहा गया कि यहाँ पर जो है इस प्रोजेक्ट में कौन-कौन से डैम शामिल थे, याद रखिएगा। इस प्रोजेक्ट में जो है गांधी सागर डैम, राणा प्रताप सागर डैम, जवाहर सागर डैम और कोटा बैराज, इनको मिलाकर के ये पूरा का पूरा जो है इरिगेशन प्रोजेक्ट जो है शुरू किया गया था। तो यहाँ याद रखिएगा कि जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर सबसे अंतिम में कही गई है, क्या कहा गया कि Chambal river valley development project in 1951 was the part of first five year plan launched by the government of India. जो मैंने आपको शुरुआत में कही कि जो चंबल कैनाल इरिगेशन जो प्रोजेक्ट है वो इस देश के सबसे पुराने पुराने जो प्रोजेक्ट हैं उसमें शामिल है। तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में जो है इसकी आधारशिला रखी गई थी और राजस्थान और मध्य प्रदेश याद रखिएगा ये दो राज्य इस प्रोजेक्ट में लाभान्वित हैं और इसका उद्देश्य क्या था उसके बारे में भी मैंने आपको यहां पर बता दिया है। तो न्यूज में जो है बहुत सारी ऐसी बातें हैं जिसको आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, बोलेंगे इसमें इंपॉर्टेंट क्या है। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या था? इंपॉर्टेंट था इस न्यूज के बहाने चर्चा करना कि आखिर चंबल कैनाल इरिगेशन प्रोजेक्ट है क्या और इसका उद्देश्य क्या था, कौन-कौन से जो डैम जो है इसमें शामिल थे, बनाए जाने थे और उसका क्या इसका उद्देश्य था। तो ये सारी बातें आप क्या करेंगे, आज के जो मैंने दिया है उसको जरूर नोट डाउन करेंगे। बढ़ते हैं एक और न्यूज की तरफ, आज का सातवां न्यूज। और सातवां न्यूज क्या है कि will generic supply of bedaquiline be accessible. अब ये है क्या? टीबी की बीमारी पूरी दुनिया इससे ग्रसित है, भारत के लिए भी ये बहुत ही गंभीर खतरा है। और टीबी की बीमारी में एक दवा का उपयोग होता है जिसे हम लोग बोलते हैं बेडाक्विलिन। और ये दवा जो है काफी महंगी आती है। महंगी क्यों आती है? क्योंकि इसको बनाने वाली एक कंपनी है जिसका नाम है जॉनसन एंड जॉनसन और उसके पास इसका पेटेंट है। और इस वजह से जब देखिए मोनोपोली है और जहां भी मोनोपोली होती है वहां पर जो कंपनी है वो प्राइस फिक्स करता है और आप वो क्या होता है, प्राइस मेकर होता है और आप, आप क्या होते हैं, प्राइस टेकर होते हैं। तो जहां पर भी मोनोपोली है, आपने पढ़ा होगा इकोनॉमिक्स में कि जहां पर भी मोनोपोली है वहां पर जो कंपनियां होती हैं वो प्राइस मेकर होती हैं, वो प्राइस तय करती हैं और जो उपभोक्ता होते हैं वो क्या होते हैं, प्राइस टेकर होते हैं। तो वही हाल यहां पर इस दवा के साथ भी था। जो बेडाक्विलिन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है उन मरीजों के लिए जिनके अंदर जो है टीबी की अन्य मेडिसिन के खिलाफ क्या है, रेजिस्टेंस जो है उत्पन्न हो चुका है। तो टीबी का जो अलग-अलग स्टेज और वहां पर जब सारी दवाइयां बेकार हो जाती हैं टीबी के इलाज में, तब जाकर के इसका उपयोग किया जाता है। लेकिन इसको बनाने वाली कंपनी कौन है? जॉनसन एंड जॉनसन। और जॉनसन के पास इसका क्या है, पेटेंट है। और इस पेटेंट की वजह से पूरी दुनिया में जो है इस दवा की कीमत काफी ज्यादा होती थी। तो जो ग-, जो गरीब लोग हैं वो इससे इलाज कराना उनके लिए मुश्किल था। लेकिन अभी क्या है, आया है न्यूज कि जॉनसन एंड जॉनसन का जो पेटेंट है इस दवा को लेकर के वो 18 जुलाई 2023 को क्या हो गया, समाप्त हो गया। इसके बाद जॉनसन एंड जॉनसन ने क्या किया, दोबारा से इसके पेटेंट को आगे बढ़ाने के लिए अर्जी डाली कि 2027 तक इस दवा के बनाने का पेटेंट सिर्फ और सिर्फ किसके पास हो, जॉनसन एंड जॉनसन के पास हो, जिसको कि दुनिया के लगभग 66 low and middle income country के द्वारा एक्सेप्ट किया गया, लेकिन बहुत सारे देशों ने क्या किया, इसको एक्सेप्ट नहीं किया। देखिए याद रखिएगा, जॉनसन एंड जॉनसन के द्वारा एक दवा बनाई जाती है जिसका नाम क्या है, बेडाक्विलिन, जो कि टीबी के इलाज में काम आता है, काफी कारगर दवा है। लेकिन चूँकि जॉनसन ही जॉनसन बनाता था इसलिए इस दवा का दाम जो है काफी ज्यादा होता था। अब जब 18 जुलाई को इसका पेटेंट का जो अवधि है वो खत्म हो गया, तो ये कहा गया कि अब इस दवा को जो है बाकी सारी कंपनियाँ भी क्या कर सकती हैं, अलग-अलग नाम से बना सकती हैं। जैसे मान लीजिए भारत की फार्मास्यूटिकल कंपनियाँ हैं, वो तो जानी ही जाती हैं इसलिए क्योंकि हम बहुत ही कम दाम में जो है अच्छी-अच्छी दवाइयाँ बनाते हैं। तो अगर भारत की कंपनियों के द्वारा, क्योंकि पेटेंट तो समाप्त हो चुका है, इस बेडाक्विलिन को बनाया जाने लगा, तो यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि इसका दाम पूरी दुनिया में क्या होगा, लगभग आधे के करीब आ जाएगा। लेकिन जॉनसन एंड जॉनसन को क्या चाहिए, मोटा मुनाफा, तो उसने क्या किया, रीपेटेंट के लिए अर्जी डाला और बोला कि इसके, इसके ऊपर जो मेरा पेटेंट है उसको 2027 तक क्या किया जाए, बढ़ाया जाए। और दुनिया के लगभग 66 लो और मिडिल इनकम जो कंट्रीज हैं उन्होंने इसको एक्सेप्ट भी कर लिया। और यह कहा जा रहा है कि इन 66 कंट्री में से 34 ऐसे देश हैं जहाँ पर टीबी का बीमारी का खतरा जो है काफी ज्यादा है। वहाँ उन देशों ने भी क्या किया, जॉनसन एंड जॉनसन के पेटेंट को रिन्यू कर दिया, लेकिन भारत जैसे देश ने नहीं किया। क्यों? क्योंकि हम सभी जानते हैं कि टीबी का बीमारी जो पूरी दुनिया में क्या है, फैलता है। आप देखिए, अगर हम टीबी की बीमारी की बात करें, ट्यूबरकुलोसिस की बात करें, तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भी इसको क्या किया गया है, दुनिया का डेडलीस्ट इंफेक्शन के रूप में घोषित किया गया, बहुत ही खतरनाक बीमारी के रूप में इसको घोषित किया गया। लेकिन इसका जो दवा है वो काफी महँगा मिलता है और इसीलिए कहा गया कि जो मोनोपोली है जॉनसन जॉनसन की जब खत्म हुई है, उसके बाद से क्या हो सकता है कि भारत जैसे देश जब इस दवा का निर्माण करेंगे तो क्या होगा कि बहुत सारे गरीब लोग जो इस दवा को नहीं खरीद पा रहे थे वो आसानी से इसको खरीद पाएँगे और अपना इलाज करवा पाएँगे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज है, याद रखिएगा। टीबी के बारे में अगर हम बात करें तो कहा जाता है कि each year nearly half a million people develop drug resistance TB and nearly 10.4 million people develop drug sensitive TB. तो कहा यह जा रहा है, कहने का मतलब यह है कि कहीं ना कहीं काफी मात्रा में जो है, काफी संख्या में जो है लोग क्या होते हैं, टीबी से ग्रसित होते हैं। और जैसे ड्रग रेजिस्टेंस टीबी की बात हो रही है, इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने कहा कि जब आप इलाज करते हैं टीबी का तो शुरुआत में जो भी दवाइयाँ दी जाती हैं उससे आप पर कोई असर नहीं हो रहा है, तो क्या कहा जाता है, ड्रग रेजिस्टेंस आपके अंदर क्या हो गया, जनरेट हो गया। यानी कि जो टीबी की अन्य जो दवाइयाँ हैं वो अब आपके क्योर में कोई काम की नहीं रह गई। तब जाकर के जो है बेडाक्विलिन का क्या होता है, उपयोग होता है।
वो दवाई लेकिन काफी महँगी है, जिसके कारण क्या होता है, बहुत सारे लोग इलाज कराने में असमर्थ हो जाते हैं। लेकिन और इसका, इसके दवाई के महँगे होने का रीजन क्या है, क्योंकि इसका पेटेंट सिर्फ एक कंपनी के पास था। अब जब पेटेंट खत्म हो जाएगा तो यही कहा जा रहा है कि भारत जैसे देश में इसका निर्माण होगा, जिससे कि जो बहुत सारे ऐसे पेशेंट जो गरीब पेशेंट हैं वो आसानी से क्या करा पाएँगे, इस टीबी के इलाज को करा पाएँगे, क्योंकि वहाँ पर दाम अगर भारत ने बनाना शुरू कर दिया तो दाम लगभग लगभग आधे से भी कम हो जाएगा। तो टीबी की बीमारी, और इसीलिए यहाँ पर जो न्यूज है उसमें यह कहा गया कि क्या, क्योंकि देखिए 66 देशों ने रिन्यू कर भी दिया उनके पेटेंट को, किसके, जॉनसन एंड जॉनसन के पेट-, पेटेंट को, लेकिन कुछ देशों ने नहीं किया है। तो यही कयास लगाया जा रहा है कि आखिर जो पेटेंट खत्म हुआ है उससे क्या जो बेडाक्विलिन जैसा जो दवाई जो टीबी के इलाज में कारगर है, क्या वो सस्ते दामों पर दुनिया को उपलब्ध हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो थोड़ा पूरा का पूरा मामला समझना है। टीबी की बीमारी को लेकर के जो आंकड़े दिए गए हैं थोड़ा उसको नोट डाउन कर लीजिएगा, और पूरा का पूरा मामला तो मैंने आपको समझा ही दिया। थोड़ा इस न्यूज को भी आपको क्या कर लेना है, देख लेना है। अब यहां पर जो है एक आज का जो लास्ट न्यूज है, CERT in caution against ransomware Akira attack, है ना, ए के I R A. तो ये किसी का, ये किसका नाम है, ये नाम है एक ऐसे रैंसमवेयर का जो कि आजकल क्या है कुछ ज्यादा ही लोगों के सिस्टम को अटैक कर रहा है। आप सभी जानते हैं रैंसमवेयर मतलब आपका पीसी, आपका मोबाइल, या फिर कह सकते हैं ना आपका जो पर्सनल कंप्यूटर है, लैपटॉप है, उसमें एक वायरस को छोड़ दिया जाए और वो क्या करे, आपके जितने भी पर्सनल डेटा है सबको क्या कर ले, चुरा ले, और चुरा करके इसको क्या कर दे, किसी दूसरे कोड में कन्वर्ट कर दे, या फिर कोई पासवर्ड लगा दिया गया यहाँ पर। अब आपके लिए वो डेटा सेंसिटिव है तो आपको डेटा चाहिए, तो फिर आप क्या करेंगे, ये जो वायरस छोड़ने वाले लोग हैं वो फिर आपसे इसके बदले में पैसे मांगेंगे। अगर आपको अपने कंप्यूटर का एक्सेस चाहिए, उस पासवर्ड को चाहिए, तो आपको क्या करने होंगे, कुछ पैसे चुकाने होंगे। अगर मान लीजिए कोई बहुत बड़ी कंपनी है, उसके सिस्टम को हैक कर लिया गया इस अकीरा वायरस के थ्रू, और उसके सेंसिटिव डेटा को क्या कर लिया गया, चुरा लिया गया, तो फिर आसानी से उस कंपनी को ब्लैकमेल किया जा सकता है। उस डेटा को दोबारा से देने के बदले में रैंसम मतलब कि जो पैसे वगैरह हैं वो मांगे जाते हैं। इसीलिए इस तरह की जो चोरियाँ होती हैं वायरस के माध्यम से, उसको क्या कहा जाता है, रैंसमवेयर। और जिन वायरस का इस्तेमाल होता है उन्हें हम लोग क्या बोल रहे हैं, रैंसमवेयर। तो ये जी जो अकीरा है वो क्या है, एक तरीके से रैंसमवेयर है। वो क्या करता है, क्या कह रहा है कि विंडो और लिनक्स बेस्ड सिस्टम को ये क्या करता है, टारगेट करता है, आपके इंफॉर्मेशन को चोरी कर लेगा, उसको इनक्रिप्ट कर देगा और फिर जब आप दोबारा से उस पर कंट्रोल करना चाहेंगे तो फिर आपको कुछ पैसे वगैरह देने होंगे, तब जाकर के फिर आपका सेंसिटिव डेटा आपको मिलेगा। तो थोड़ा इस, इसके नाम को भी आप लोग क्या कर लेंगे, नोट डाउन कर लेंगे। अकीरा रैंसमवेयर क्या होता है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो मैंने आपको बातों बातों में समझा दिया। तो ये कुल आठ टॉपिक ऐसे हैं जिसकी चर्चा हमने आज की है। कुछ क्वेश्चन पहले देख लेते हैं और क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन क्या है कि भारत को घरेलू चुनौतियों पर ध्यान केंद्रित करते हुए वैश्विक राजनीति में सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए, विश्लेषण करें। तो आप जितने भी लोग अभी ऑनलाइन देख रहे हैं या फिर जितने भी लोग आगे देखेंगे पूरे के पूरे न्यूज को, बस आप मुझे कमेंट में यह बताएंगे कि आखिर भारत को जो है वैश्विक राजनीति में हिस्सा लेना चाहिए, उसके पक्ष में आप क्या कहना चाहते हैं, और भारत को अभी नहीं हिस्सा लेना चाहिए उस, उस मामले में आपकी क्या राय है। तो चार चार तीन तीन पॉइंट जो है मुझे आपको बताने हैं, पक्ष और विपक्ष दोनों बातों के बारे में, कि भारत को वैश्विक राजनीति में हिस्सा लेना चाहिए, उसके पक्ष क्या है, और नहीं लेना चाहिए तो उसके पक्ष क्या है। ठीक है, ये सभी बातें आपको मुझे बतानी है। दूसरा क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने के संबंध में प्रवर्तन निदेशालय की शक्तियां और भूमिका पर चर्चा करें। तो फिर आप इसको थोड़ा सा ईडी वगैरह के बारे में पढ़ करके लिख सकते हैं, लेकिन जो पहला जो क्वेश्चन है उसके बारे में कुछ पॉइंट्स आप लोग मुझे अपनी सोच, जो मैंने आपको इतना पढ़ाया फर्स्ट टॉपिक में, उससे आपकी क्या सोच डेवलप हुई उसके बारे में थोड़ा सा आप लोग मुझे बताएं, सबसे जरूरी वही है। तो आशा करता हूं कि आप सभी को आज का ये समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। कुछ टॉपिक ऐसे हैं जहां से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। उस टॉपिक को आपको क्या करना है, पढ़ना है। जो मैंने बताया है उसको सुनने के बाद काफी सारा फायदा आपको होगा। मैं बार बार कह रहा हूं कि जो Current Affairs है वो ऐसा सेक्शन है हर साल बदलता है। जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं वो समझ सकते हैं इस बात को कि एक साल अगर जो चूक जाते हैं तो अगले साल सबसे जो मुश्किल काम है वो यही है कि फिर से एक साल का Current Affairs कैसे तैयार किया जाए। तो जो लोग भी तैयारी कर रहे हैं आपके लिए Current Affairs काफी इंपॉर्टेंट है, उसके नोट्स बनाने चाहिए आपको। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो पीडीएफ से अगर चल जाता है तो पीडीएफ से भी आप काम चला सकते हैं, लेकिन पढ़ना जरूर है न्यूज को, थोड़ा टाइम दीजिए, काफी सारी बातें आपको सीखने को मिलेंगी। तो मिलते हैं अगले सत्र में। अगर आपको यह सत्र अच्छा लगे तो आप जरूर इसको लाइक करें, इसको शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।